नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर। आज हम आपको बहुत ही अच्छी जानकारी बताने वाले हैं। आपके बहुत सारे कमेंट आ रहे थे दयालबाग में डिप्लोमा पॉलिटेक्निक के एडमिशन को लेकर। तो आपके दिमाग में बहुत सारे डाउट आ रहे होंगे और ये ग्रुप ए की भी हो सकती है, group B, group C, group D. तो कैसे क्या करना है, Syllabus क्या रहेगा, क्वालिफिकेशन क्या है, कट ऑफ क्या है, एग्जाम में क्या आएगा, कैसे कौन कौन सी सब्जेक्ट वगैरह रहने वाली है, तो पूरी चीज़ मैं आपको इसमें बता दूंगा। सबसे पहले एक बात मैं यहाँ पर क्लियर कर लेता हूँ, ठीक है। सबसे पहले चलते हैं वेबसाइट पर, ये आपको दिख रहा होगा डीआई की वेबसाइट है। और यहाँ पर एक बात सबसे पहले क्लियर कर लेते हैं कि जिन भी कैंडिडेट ने, जैसे किसी स्टूडेंट ने फॉर्म भरा है और उसने इसी साल, जैसे डिप्लोमा में क्या होता है, टेंथ से ट्वेल्थ से दोनों से एडमिशन ले सकते हो। तो अगर टेंथ से लिया है और इसी साल आपने पेपर दिए या ट्वेल्थ से एडमिशन लेना चाहते हो और इसी साल आपने पेपर दिए हैं, तो टेंशन लेने की बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है। क्योंकि इस बार, मतलब इस बार क्या हर बार ये होता है, क्योंकि वो एजुकेशन का जो सेक्शन होता है वो बंद नहीं होता है जब तक आपका एडमिशन नहीं हो जाता। तो जब रिजल्ट आएगा तब अपने नंबर भर देना, अभी आपको वहाँ पर नंबर भरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, फॉर्म भर के फीस भर देना, ठीक है। तो कोई दिमाग में ऐसी बात मत लेना कि हाई स्कूल का आपने इस बार पेपर दिया है, पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेना चाहते हो और रिजल्ट नहीं आया तो नंबर में क्या भरे, नंबर में कुछ भी भरने की आपको कोई भी कैसी भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको बिल्कुल ध्यान में रखनी है। अब चलते सीधे नेक्स्ट पर। यहाँ पर दिख रहा होगा एडमिशन सेशन 2023-24, इस पर क्लिक करके भी हम आ जाते हैं। ये आपका है Notice Board, जहाँ पर एडमिशन से मिलते जुलती सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। इसी पेज को आपको फॉलो करना है, इसी की मैं सलाह देता हूँ, हर बार ऐसे ही करता हूँ। इस वेबसाइट की लिंक को आप नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, आप सेव करके रख लेना कहीं पर भी, उसको डेली चेक करते रहना अपडेट के लिए। देखिए डिप्लोमा ग्रुप ए कौन कौन सी ब्रांच हैं, कितने सेमेस्टर का कोर्स है, कितनी सीट होती हैं, एलिजिबिलिटी क्या है, रिमार्क्स, कौन कौन फॉर्म भर सकते हैं, मेल फीमेल, सारी जानकारी। तो डिप्लोमा ग्रुप ए की बात करते हैं। इसमें यहाँ पर दिख रहा होगा, मैंने यही निकाला है special diploma in automobile engineering, civil engineering, electrical engineering, electronics engineering, mechanical engineering, leather technology, footwear, C A S D, architecture assistant जो असिस्टेंटशिप है, और उसके नीचे vocational diploma automobile, vocation diploma in information technology, vocation जो diploma in information technology with diploma degree with B S C computer science, combined diploma to degree programme. फिर ये ग्रुप ए में इतने थे। ग्रुप बी में आपका टेक्सटाइल डिजाइनिंग है, इंटीरियर डिजाइनिंग एंड डेकोरेशन है। ग्रुप सी में आपकी गारमेंट टेक्नोलॉजी आती है और ग्रुप डी में आपका मॉडर्न ऑफिस मैनेजमेंट एक जो सेक्रेटरियल प्रैक्टिस का आ जाता है, ठीक है। तो बात आती है यहाँ पर ये देखिए एलिजिबिलिटी हाई स्कूल, इसकी मिनिमम क्वालिफिकेशन है हाई स्कूल, और आप लोग ट्वेल्थ से हो तो, तो ट्वेल्थ से ही फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। तो हाई स्कूल साइंस और कम से कम आपकी पचास परसेंट होनी चाहिए फॉर्म भरने के लिए, नहीं तो नहीं हो पाएगा, ऐसा होता है, ठीक है। और इसमें एक ब्रांच है जो कि बीएससी कंप्यूटर साइंस वाली, वोकेशनल डिप्लोमा वाली, इसमें आपके पास ten plus two with science subject से होनी चाहिए, क्योंकि ये ग्रेजुएशन की डिग्री आपको यहाँ से मिलेगी, तो उसमें टेन प्लस टू होनी चाहिए। अब देखिए इन्होंने बोला कि छः सेमेस्टर का मतलब तीन साल का ये डिप्लोमा प्रोग्राम है। सीट दे रखी है, सीट पर ध्यान मत देना, सीट बहुत ज़्यादा होती है, साठ नहीं है, साठ ही एक सौ बीस भी हो सकती हैं, क्योंकि वहाँ ये पुराना चलता आ रहा है, अब तो सीट काफ़ी बढ़ गई है, ठीक है। तो सीट पर ध्यान मत देना, केवल अपना ड्यूरेशन देख लो, तीन साल का है डिप्लोमा, आप कौन सा इसमें भरने वाले हो। और ओपन टू ऑल सभी के लिए हैं। ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में मेल फीमेल दोनों भर सकते हैं। सिविल में क्या है, ओनली मेल कैंडिडेट भर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में सब भर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स में भी सब भर सकते हैं, लेकिन मैकेनिकल में ओनली मेल और लेदर टेक्नोलॉजी में आ, मेल भर सकते हैं। लेकिन जो आर्किटेक्चर वाली असिस्टेंटशिप है उसमें फीमेल, केवल ओनली फीमेल, ठीक है। और वोकेशनल डिप्लोमा इन ऑटोमोबाइल इसमें सब भर सकते हैं, मेल फीमेल दोनों। और ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और ये बीएससी वाले इसमें मेल फीमेल दोनों भर सकते हैं, ठीक है। और ग्रुप बी की बात करें तो ग्रुप बी में टेक्सटाइल डिजाइनिंग है और इंटीरियर और डिजाइनिंग डेकोरेशन है, इसमें ओनली फीमेल जो भी स्टूडेंट है वो फॉर्म भर सकते हैं, इसमें हाई स्कूल से है, ठीक है। ग्रुप सी गारमेंट टेक्नोलॉजी, इसमें भी फीमेल भर सकती हैं। और एक है ग्रुप डी में diploma in modern office management, इसमें ओपन टू ऑल का मतलब सब भर सकते हैं, ठीक है। और एक बहुत बड़ी बात आ रही थी एज लिमिट की, ध्यान रखना एज लिमिट की आपने पूछा था तो मैं बता रहा हूँ। एज लिमिट इसमें उन्होंने क्या बोला है, diploma in engineering and polytechnics maximum age limit is बाईस साल, ठीक है। तो मैक्सिमम इन्होंने बाईस साल दे रखी है और पच्चीस साल जो है एस सी एस टी के लिए एक जुलाई दो हज़ार तीस होनी चाहिए, ठीक है। ये इन्होंने यहाँ पर बोल रखा है, ये मैक्सिमम एज है, इससे ऊपर के कैंडिडेट डिप्लोमा में फॉर्म नहीं भर सकते हैं, ठीक है। ये समझ में आ गया होगा प्रोग्राम क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, कौन कौन फॉर्म भर सकते हैं, कितने सेमेस्टर का कोर्स है, इसमें आपने ध्यान नहीं दिया। ग्रुप सी और ग्रुप डी ये ओनली दो साल के कोर्स हैं, चार चार सेमेस्टर लिखा हुआ है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर, यहाँ पर कुछ Syllabus की बात करते हैं आपसे। साइज थोड़ा बढ़ा लेते हैं इसका, आपको सब कुछ क्लियर दिखे इसके लिए। Subject of admission test in online supervised mode.
इसकी अलग से वीडियो बताऊंगा और बनाऊंगा, सारी जानकारी इसमें बताऊंगा कि पेपर ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन होगा, ऑनलाइन होगा तो कैसे होगा, ऑफलाइन होगा तो कैसे होगा। ग्रुप ए, ग्रुप ए में डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग, इसमें automobile, electrical, electronics, mechanical, civil है, आर्किटेक्चर असिस्टेंटशिप है, vocational diploma automobile IT, vocational diploma IT dual degree वाला, प्लस लेदर टेक्नोलॉजी, इन सब के लिए आपका एक पेपर होगा। इसमें चार सेक्शन है और ऑल कंपलसरी, सारे के सारे कंपलसरी हैं, जिसमें मैथ आएगा जो कि हाई स्कूल लेवल की आएगी, ध्यान रखना। मैथ आएगा, physics, chemistry and general knowledge and current affair, ये आने वाली है। ऐसी ग्रुप बी का होगा, group B interior designing, decoration वगैरह टेक्सटाइल का है। इसमें आपका पेपर है और इसमें भी आ, कुछ सेक्शन है, जैसे general science, general knowledge, current affair, यही आएगा, इसके अलावा कुछ नहीं आएगा। और ग्रुप सी है, इसमें गारमेंट टेक्नोलॉजी है, तो इसमें होम साइंस है, गारमेंट टेक्नोलॉजी के कुछ क्वेश्चन होंगे, जी के एंड करंट अफेयर के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। और उन्होंने बोल रखा है और the test paper shall have three section in Hindi, English और general knowledge and current affairs, ये डी, ग्रुप डी के लिए। और इसमें और भी इन्होंने बहुत कुछ बोल रखा है कि एडमिशन जो क्राइटेरिया है वो क्या क्या रहने वाला है, इसके लिए तो अभी एक और स्लाइड में जानकारी है, वहाँ से मैं बता दूँगा। ये लेटर एंट्री के लिए आप छोड़ो, अब जानना चाहते हो तो इसमें देख लेना, कुछ सिलेक्टेड जो कैंडिडेट होते हैं उनके लिए होता है इसमें, ठीक है। अब बात आती है एग्ज़ाम की। इसमें एग्ज़ाम की डेट भी इन्होंने पहले से ही डिक्लेयर कर दी है। इसमें कुछ अगर चेंज होता है तो वो Notice Board पर आएगा। Notice Board कौन सा है आपको, ये वाला, ये Notice Board है। यहाँ जो एडमिशन नोटिस है ना, ऐसे ही आपका जब पेपर चालू होंगे तो इधर बहुत सारे नोटिस आ जाएंगे, तो इसको आपको चेक करते रहना है, ठीक है। तो इसमें आपको दिख रहा होगा आपके एग्ज़ाम के शेड्यूल आ चुके हैं, बी वॉक है और नीचे भी हैं बहुत सारे, ठीक है। तो आप देख लेना आपका डिप्लोमा का है, डिप्लोमा का कब होने वाला, कैसे होने वाला है, इसमें सब चीज़ जो है इन्होंने दे दी है, ठीक है। बी वॉक है, बी आर्किटेक्चर है, B voc, B F E, B Ed, B tech, और भी बहुत जल्द इसका प्रोसीजर Syllabus, सॉरी मतलब प्रोसीजर का मतलब ये एंट्रेंस टेस्ट का जो भी है ये दोबारा से भी आएगा, क्योंकि इसमें कुछ डिप्लोमा के भी नहीं है और पीजी के भी बहुत सारे नहीं है, बहुत सारे के पीजी का कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ये तो अभी बहुत टाइम में आ जाएगी। अब बात कर लेते हैं सिलेक्शन क्राइटेरिया। एडमिशन होगा, जो मेरिट बनती है वो किस बेस पे बनती है, एडमिशन होगा तो वो किस बेस पे आपका होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आपको जो दिख रहा है इसको यहाँ, ठीक है, ओके एक मिनट दीजिए मेरे को।
हाँ, computation of merit for diploma group A B C D. अगर किसी भी डिप्लोमा में आपने फॉर्म भरा है, चाहे ग्रुप ए में, चाहे बी में, चाहे सी में, चाहे डी में, तो एक मेरिट बनती है जो कि हंड्रेड में से होती है। तो देखिए सबसे पहले इसमें मैं बता दूं आपकी तीन चीज़ होती हैं। एक एकेडमिक मेरिट होती है, जैसे आपने फॉर्म भरा है टेंथ से, तो टेंथ की जो परसेंटेज है आपकी, वो परसेंटेज बीस परसेंट में काउंट होती है। मतलब सौ में से जो बीस नंबर होंगे वो आपके उस परसेंट में से आएंगे। उसमें से सौ में से साठ नंबर जो होंगे वो आपकी जो रिटन एग्जाम दोगे उसमें से जितने नंबर आएंगे वो साठ नंबर में काउंट होंगे। और इंटरव्यू दोगे और जो को करिकुलर एक्टिविटी की होती है उनके सर्टिफिकेट वगैरह, ये सब बीस नंबर में। तो ऐसे करके साठ और बीस हो गए, अस्सी और बीस सौ, ऐसे सौ में से आपकी कट ऑफ बनती है, ठीक है। इसके बेस पे ही आपका एडमिशन होता है दयालबाग में, ये ध्यान रखना। मतलब ये परसेंट का क्राइटेरिया दे रखा है कि आपकी जैसे हाई स्कूल में हंड्रेड परसेंट आपकी रिजल्ट है तो वो आपको बीस नंबर पक्के इधर से मिल जाएंगे। इंटरव्यू अच्छा गया है, कुछ सर्टिफिकेट भी अपलोड करती हैं जैसे N S S, N C C वगैरह बहुत सारे होते हैं, तो इधर से बीस नंबर पक्के हो जाएंगे, तो चालीस नंबर आपके ये हो गए। अगर इधर से आप तीस नंबर भी ले आओगे तो आपका आराम से एडमिशन हो जाएगा। तो ऐसे करके ये क्राइटेरिया होता है, ये ध्यान रखना। और जो पेपर होगा वो मैं अलग अभी वीडियो बन, बता दूंगा कि इसमें कितने सब्जेक्ट में कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, मतलब कितना क्या क्या जो क्राइटेरिया रहने वाला वो मैं बता दूंगा, वो सबका अलग अलग रहता है, ठीक है। तो इसमें तो यही था। अब चलते हैं आगे। आगे क्या, आगे चलने से पहले तो कुछ भी नहीं है, बस वीडियो में यही थी आपको बताना कि डिप्लोमा में एडमिशन कैसे होता है, और कुछ इसमें ऐसा खास नहीं है। और फीस दो सौ सत्तर रुपये आप भर देना एस बी आई की साइट पर जाके, उसमें स्टेट बैंक कलेक्ट करके आ जाएगा। उसमें सिंपल सा प्रोसीजर है, ठीक है। और इसमें और कुछ ऐसी खास जानकारी नहीं है जो मैं आपको बताऊं। और कुछ अगर आप पूछना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में बता देना, वहाँ मैं आपको पूरी चीज़ जो है बता दूंगा, ए टू जेड बता दूंगा जो आप पूछना चाहते हो, क्योंकि इसमें ऐसी कोई भी अब ख़ास चीज़ नहीं रही है, सारी चीज़ मैंने बता दी है डिप्लोमा के बारे में, ठीक है। डिप्लोमा के बारे में सारी चीज़ मैंने बता दी है आपको। आप लोग वेबसाइट पर डेली आते रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। कुछ पूछना चाहे तो कमेंट सेक्शन में बोल देना, मैं आपका जवाब दे दूंगा वहाँ पर, नहीं तो अगर कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा तो मैं वीडियो बना के बता दूंगा, ठीक है। तो वीडियो कैसी लगी, कुछ दिमाग में डाउट हो तो बता देना। जो भी किसी भी जैसे बीएससी वगैरह का फॉर्म भर रहे हो, ट्वेल्थ इस बार की है, तो टेंशन मत लेना, नंबर बाद में भी अपलोड हो जाएंगे जैसे ही आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सभी को मेरी प्यार भरी दिल से राम राम।